कि नमस्कार मैं हूँ सुरेट चमान के और आप देख रहे हैं बिंदास बोल में आज हम आपके सामने ओविसी की नंगा नाच जो सिरीच चला रहे हैं उसके 28 दिन में पहुंचे हैं और यह 28 दिन है जिसमें हम लगातार रोजाना विदाउट फेल पूरे कमिट्मेंट के साथ नए नए तरकों के साथ और इसके कुतरकों का जवाब देते हुए लेकर आए हैं कई मुद्धे और आज हम आपके सामने इसके और कुतरकों का जवाब देने के लिए बॉलिवूड के मशुहूर व्यक्ति जिनको कई डॉयलॉग लिखने के लिए कई गीत लिखने के लिए कई पुरसकारों से नवाजा गया है रमी महंद्र दत्त जी हमारे साथ जुड़े हैं इन्होंने एक कारेकम देखने के भाद मुझे फॉन के और रिक है इस नंगा नाज के शेरीज में मैं कैसे योगदान दे सकता हूँ कैसे मदद कर सकता हूं तो मैंने कहा कि आप शब्दों के मालिक है भगवार ने आपके पास इतनी प्रतिभादी है जिसके शब्दों के साथ आप लोगों को अपने विचार से प्रभावित कर सकते तो आप एक गीत लिखे उन्होंने ना केवले गीत लिखा बल्कि उसको मुजीक दिया पुरा कंपोच किया और वो हमको रेडिमेड भेज दिया है उविसी के खिलाप नंगा नाच में तमाम ल उसके बाद मैं आपसे फिर बात करूंगा दर्शेकों को मैं बता diferencia की मेरे साथ इस वक्त शिच्ट में चार गेस्ट भी है कभी ए कम ने आज काह था कि शायर के साथ साथ हम आपके साथ अज कभी भी रखेंगे जो अपनी बात को रखेंगे अंकित होजा हमारे साथ है राखी सिह हमारे साथ है चेतन नितिन खरह है और अमीत शर्मा है अमीत पहले भी आए हैं और आगे आते रहेंगे हम चालो कभी और एक बड़े मशुहूर विश्व विक्याच शायर के साथ उस गाने की लॉंचिंग करने जा रहे हैं जिस गाने में उन सारे कुतरकों का जवाब रमी जी ने दिया हैं जो अकुरुदिन ओवेशी ने भारत भारत माता और भारतियता के खिलाप निकाले हैं इस गाने की लोग एक साथ जुड़कर अपनी बात को कह रहे रमी जी ने जो गीत हम तक हम तक भेजा है उसको मैं प्ले करता हूं और यही इसकी लांचिंग होगी इसको आप यूटूब पर भी आभी आडियो में देख पाएंगे और जल्दी हम इसका वीडियो आलबम भी आपके सामने लाएंगे ओविसी के कुतरकों का रमी जी का यह जवाप आपके सामने हिंद कि शक्ति जिखला दो इस ओवेजी अभिमानी को इक इनर में ललकारा है हर इक हिंदोस्तानी को जूट समझ पैठा है यह तो रामकृष्ण की वानी को रामायन की सा पढ़वाओ विद्डोही अज्यानी को हिंद कि शक्ति जिखला दो इस ओवेजी अभिमानी को इक इनर में ललकारा है हर इक हिंदोस्तानी को सरे आम बेशर्मी का ये नंगा नाच दिखाता है जातपात के नाम पे भोले लोगों को भड़काता है दीन धरम में जहर घोल कर ये मौमिन चहलाता है ये दुश्मन है भारत मां का सची बात यही है जूट कपट छर्मकारी इसकी यौकात यही है ये ओलाद है आई एस आई की इसकी जात यही है इंदोस्तान की धर्ती से कुछ भी ले जाना पाएगा सच का चेहरा पहुट जल रही तेरे सामने आएगा ताज महल ले जाने वाले खुद का धोपे जाएगा बात मरन के क्या होता है आज तुझे बतलाएंगे संप वित्र अगनी में जल कर राम कसम कर जाएंगे और वेसी तुझे कप्र में कीट मगवडे खाएंगे आज तुझे को ये समझा दू के होती है नारी कैसी नूर शबाना मीरा राधा रव्या और गीता जैजी तेरी मोकी जात भी है कोशल्या और सीता जैजी बड़े जानवर खाकर आखिर क्या दद्द तुझे खाएगा असल स्वाद से ओवे सी तुझे तुझे तही रह जाएगा तु अर्खा कर देख कभी तु बड़ा मजा आएगा नापाकी का अपने सर पे तुने कफन लगेटा है नफरत जलन धिना के उस्ते शोडों पे तु लेटा है तु इनसान कहा है मूरत तु शैटान का बेटा है तेरी जूठी आन का सूरत किसी शाम ठलने को है तेरा फल दो फल का जीवन मिट्टी में मिलने को है ये तेरी नापाक रूप अब को बख में चलने को है कंदे मातरम कंदे मातरम कंदे मातरम कंदे मातरम कंदे मातरम दन्यवाद रमी जी गीत हमने सुनाया है सारे हिंदुस्तान ने देखा है और भी दुनिया देखेगी क्या सोचकर आपने ये गीत लिखा कुछ नहीं भायर मैं मसलसली आपका प्रोग्राम देखता हूँ और जिन्दिगी में पहली मरतबे एक ऐसे इंसान को मैंने सुना जिसकी जबान से हर एक लव्ज जहर की शक्ति में निकलता है और ऐसे लोगों को आज तक किसी अईरिस नहीं किया इतना क्लिरली इतने साफ तरीके से जो कुछ उसने कहा ना गवर्मेंट कुछ कर रही है ना किसी तरफ से कोई आवाजें हुठ रही हैं मैं तो ये कहूँगा कि आप धन्यवाद के मुस्तहब हैं शुक्रिया के मुस्तह रहे हैं और जल्द अगर ऐसे लोगों का कुछ नहीं किया गया तो यकीन जानी हम लोग जो कलम के धनी हैं कलम जासे लोगों को तलवार उठाना पड़ेगा मैं समझ सकता हूँ आपकी भावना को और रमी जी मैंने पूरे गीत को कई बार सुना है क्योंकि यह आजादी के वंदे मातरम जैसा गीत होगा ऐसे खलनायकों के खिलाप लड़ने वाले देश के तमाम सिपाईयों को उसके सारे कुतरकों को आपने जवाब दिया है बड़े ह कि एक इस तरीके की बात करके हिंदु मुसल्मानों में फूट डालने की कोशिश कर रहा है और हम चुपचाप सुनते रहेंगे यह तो देश में हग लगाने की बात करता है और आपके मार्जम से मैं इनके शेहर में जाने के लिए तेयार हूँ वहाँ जाके पड़ूँगा मैं आपको मिला नहीं हूँ मैं आपकी उम्र जान सकता हूं मैं हाँज़ी मैं सब्सीन के खरीग हीम नहीं नहीं होती ही लेकिन सतनसाल के गीत लिए इतना तगड़ा गीत लिखने के बाद ये कह रहे कि आगर OVC के उपए सरकार कारवाई नहीं करती समाच चुब बैठा रहता है तो सत्तर के उमर में भी रमी जी हिदराबाद उसके घर पे जाकर अपनी बात कहने के लिए तयार है रमी जी इतनी सारी प्रेरणा कैसे मिलती है मैं तो एक घीतकार हूँ एक शायर हूँ महबबत की बातें करता हूँ चांड सितारों की बात करता हूँ लेकिन यहां मुझे लगा कि नहीं अगर इस वक्त बेश प्रेम नहीं जागा तो शायद बहुत लोग पीशे रह जाएंगे मेरी आवाज उन तक जरूर पहुंचे मैं आपका अबारी हूँ आज आप बीमारी में होते हूँ भी फोन पर हमसे अवेलेबल हुए हम आशा करते कि जल्दी ही हम आपको वीडियो आडियो के साथ पूरे हिंदुस्तान के सामने इसका जब वीडियो आल्बम बनेगा तब लेके आएंगे मैं देशक क्यार हूँ आप खुक्म कीज़ेगा मैं हादिर हो जाँगा दनेवाद आपका और आप स्वस्त हो जल्दी दनेवाद रमीजी हमारे साथ जिन्हों ने इस गीत को लिखा है इस गीत में एक शब्द उस प्रतिवा के धनी के द्वारा इसके कुतरकों का जवाब दिया गया है अब हमारे साथ चार कवी जुड़े हैं एक कवेत्री जुड़ी है हम उनके पाथ चलते हैं देखते हैं कि इनके तरफ से भी यह अपने शब्दों से इसके कुतरकों का कैसे जवाब देते हैं अंकीत होजा से शुरू करते हैं कि अधनिवाद जी हम कभी है और हमारा काम है सच्चाई को लिखना अगर कोई हमारे देश को तोड़ रहा है तो बिल्कुल हम उसे ठोकेंगे चाहे वह ओवैसी हो या और कोई भी मवेशी हो हमें उससे मतलब नहीं है आए पहले हम चाह लाइने कभी का जो देश है बताते हैं कि जो बात सच है बात वो हर बाहर लिखेंगे सब के लिए समान का अधिकार लिखेंगे भारत में रहके भारती यह बन न सके जो भारत में रहके भारती अबन न सके जो गदार लिखा है उसे गदार लिखेंगे गदार लिखा धन्यवाद जी और आईए सीधे सीधे अपने टॉपिक पर आते हैं कि अगर हिंदुस्तान के अंदर कोई भी हमारी संस्कृती को गंगा जमनी तहजीब को ठेस पहुचा रहा है तो हम उसे हिंदुस्तानी कभी नहीं मान सकते हैं एक जरूरी बात आज है दुनिया को समझानी है हिंदुस्तान उसी का है जो सच्चा हिंदुस्तानी है राश्ट्र दोह का पाप अगर किसी न भी दोहराया है याद रखो सदा कृष्ण ने सुदर्शन चक्र उठाया है आता ताई जब दुनिया में व्यर्थ संग्राम मचाते हैं हम कृष्ण के वनसज हैं हम सांतिदूत बन जाते हैं यदि सीधे समझाने पर भी बात समझना आत है तब भारत की नारी तक भी चंडी रूप में आती है लोगों को भड़काने वालों बेकार तुम्हारी जवानी है हिंदुस्तान उसी का है जो सच्चा हिंदुस्तानी है क्यों बने तुम साप आज भारत में विश्षो उगल रहे हम रिशियों की संतानों का धैर्य तोड बनाया था साप कोई डसने की खातिर जितना ही मचलाता है अगर पकड में आ जाये तो उतना कुछला जाता है गंगा जमुना की पावन संस्कृति को अगर ठेश पहुचाओगे कान खोल कर सुनलो तुम देश निकाला पावगे तोड नहीं पावगे हमको जब तक गीता की बानी है हिंदुस्तान उसी का है जो सच्चा हिंदुस्तानी है मानो हो तुम अपनी अवकाद भूल क्यों जाते हो मदिर मस्त दानों जैसे तुम इश्वर्प तक चड़ जाते हो शेर बने हो चिलाते हो शेर बने चिलाते हो पर चूहो जैसी बाते हैं बिल से बाहर आकर देखो फिर अवकाद बताते हैं भारत में सबको ही अपनी आस्ता का अधिकार मिला समविधान ठुकराने का कैसे तुमको अधिकार मिला तुम क्या जानो जब तुम पैदा होने वाले थे तब हमने ग्यान और विज्ञान के ग्रंथ लिख डाले थे धर्म ग्यान देने वाले तुम कितना अनसुलजे हो तुम अब तक केवल रूढ़िवाद में उलजे हो तेरी रगरग में लाल रंग का खून नहीं है पानी है हिंदुस्तान उसी का है जो सच्चा हिंदुस्तान बहुत बड़ी वह वहसी सदो अगर आप हमारे देश द्रोही मानते हैं और हम इनको बतलाना चाहते कि अगर देश तोडने का प्रयास किया तो हम आपको तोड़के रक सकते हैं जलिए धन्यवाद अंकीत होजा ने अंकीत किया है और इंकीत भी किया है आशा करते हैं को इसको समझ रहे होंगे रुकते एक छोटे से ब्रिक के लिए ब्रिक के बाद तो दुबार आपके पास आएगे हमारे साथ चारों कवी जुड़े है और आप भी कि ब्रिक के बाद आपका एक बार फिर से स्वागत है आप देख रहे हैं बिंदास बोल और बिंदास में हम आपके सामने लगातार 28 वे दिन हजिर है लेकर ओविसी के नंगा नाच को ओविसी के नंगा नाच के तमाम वीडियो हमने आपके सामने दिखाए है अभी आप पहले आपने सुना था एक विशेश गीत को जो कि ओविसी के नंगा नाच पर ही पनाया गया है उसके खुतरकों को जवाब दिया गया है आए अगले कवी के पाथ जाने के पहले हम आपको इसका एक वीडियो दिखाते हैं जिसमें ये दुनिया को फता करने की बात कैसे करत पर आज करना चाहता है अब कभी जवाब दे सकी सीयंगे पास में चलता हूं सखी जी आपने सुना यह क्या सुना होगा आगने वाले कारिकम में आप क्या प्रतिक्रिया है मैं OBC से यही कहना चाहूंगी कि उसके जो वक्तव हैं वो खुद तक सिमित रखे हमारे यहां की जनता भी अब जागरुक है उसकी एक एक बात का वो बहुत मजबूती के साथ मुकाबला करेगी और उसको खुलकर टकर देगी हम उसूलों पे जीने वाले इंसान इसको खतम करना है हम अपने उसूलों की बात करते हैं तो इस पर मैं कहना चाहूंगी उसूलों के लिए हम जीते हैं जिन्दगी का हर जहर पीते हैं चाहे कितनी भी मुसीवत आएं हर हिंदुस्तानी सच्चा हिंदुस्तानी अपने देश के लिए जान भी दे सकता है उसूलों के लिए हम जीते हैं जिंदगी का हर जहर पीते हैं सुकर है सांस उधार नहीं जिंदगी कोई ब्यापार नहीं हमने कितनी कीमत दी है तब जाकर इ इनसे परे जौं मैं फिर क्यों इन से परे जौं मैं कियों अपना आप गबाउं मैं ओव ब सी सुल्ले मेरी बात तू जो ना माना तो बजाएंगे हम लगा के तुझे दो दो हाथ हो इसलिए वो अपनी बाणी है उसको यहीं पर बिराम दे दे, वरना हमारे पास भी उसके बहुत तरीके से जबाब देने आते हैं, यहां का हर बच्चा बच्चा आज हिंदित्व की लहर के साथ जाग उठा है, और वो जो सोचता है कि हिंदुस्तान पर फत्य कर लेगा, वो सिर्फ उसके खयाली पुलाव ह और वो उसके दिमाग तक ही सिमित रहेंगे, उसके पहले कि वो कुछ भी करें, यहां के लोग उसको यहां से 9-11 कर देंगे, मैं यही कहना चाहूंगी कि हम सब को इसका जवाब बहुत ही अच्छे से मुकाबले के साथ देना है, चली कोई कविता आप इसके उपर करते हैं, हम यहां पर हर धर्म की बात करते हैं, तो इस पर मैं कहना चाहती हूं, ना बाटो इसे धर्म की खातिर ना जाती के नाम पर, इंसा को खुद ही बाटा है धरती पर इनसान ने, नसल भेद और खंड भेद का राजी हां पर चलता है, नसल भेद और खंड भेद का र पर आज हम यहां जाग उठे हैं और हम लोग आप बटेंगे नहीं मजबूत हात बनाकर हम यागे बढ़ेंगे शली हमेरे साथ चेतन Mormon कहरेकर चेतन, आपके पास क्या है देश को सचेत करने के लिए, चेतन करने के लिए तो मुद्धे पर आएंगे रागər देस फैलाने वाली रीत नहीं लिखता हूं मैं शुविधाों का गायन-वंद्ण मेरे बस की बात नहीं दरबारों में बिकने वाले गीत नहीं लिखता हूं मैं नहीं गुलाम यह कलम किसी सब जन सेवा खाते रहें यह वर्थमान के भावि भूत की लिखती सदा गवाही है और आज राम क्रिष्न बुध गौतम गांधी और कलाम के देश में हमें ऐसे देश द्रोही की वकतब सुनने को मिलते हैं, ऐसे बैशने को मिलते हैं, जो सब्द आज के समय हिंदू क्या एक स सुनना पसंद नहीं करेगा और वह भी उसका मुहतोर जवाब देगा तो मैं पंक्तियों की माध्यम से इसको इस देश द्रोही को इस गदार को देश के दुस्मन को मैं जवाब देता हूं कि फिर संचार रख्त का तेज हुआ एक कभी क्या बोलत का है एक कभी के हर्दय में क् है चेहरा यह मानुशूर धरापर दोले हैं फिर देखो आज सपोले कैसे गदारी भासा बोले हैं फिर देखो आज सपोले कैसे जहरीली भासा बोले हैं फिर भुजाएं हैं फड़क उठी फिर भुजाएं हैं फड़क उठी दोनों को सबक सिखाने को फिर दोस्द्रोहियो को स्माटी से दूर भगाने को फिर देश-द्रोहियों को स्माटी से दूर भगाने को हो कोई खलीफा कितना भी या छोटा बड़ा बिखारी हो वोट और इसके बाद इस देश में जहां पर हमें नौजवानों को जबाना होगा इस नौजवान को आंगे आंगा होगा नहीं पीडी को हमें सोच बदलनी होगा धेस भकति का हिंदुप्त का जजबा हमें पैदा करना होगा क्योंकि हम जो है सफारो धर्म संपधाय बाले वाले देश हैं किन्तु हमारे घर्म पर हमारी सन्सेकर्डिकर्डिकर हमारे मां पर कोई धर्म के नाम पर मजब्ब के नाम पर लोगों बाढ़ती है यह देश को बाढ़ने का काम कर रहे लेकर वहां की के सर्गहाती के नाम पर एक पैगाम शुदर्शन माध्यम से आप देशवासियों तक पहुंचाता हूं कि एक केसर घाटी के वासिंदो तुम अपने भारत पर विश्वास करो वह बहुर्पिया क्या दे पाएगा बस निजन्नी पर आस करो तुम जिस मिट्टी में पले बढ़े वह माटी हम सब की माहें स्रीनगर कास्मीर जम् जिन्दा बात पाक बोलने वालों क्या तुमको बिल्कुल खेद नहीं इस भारत जैसे देश कहीं भी जग में दूजे ना पाओगे जो मिलता सम्मान यहां जग में पूजे ना जाओगे गर समय मिले तुमको तो जाकर के एराक देखना इरान बांगला देश पाक तक की भी जाकर खाक देखना दैसत्वा अंगार देखना सब हाथों में हत्यार देखना भुक्मरी गरीबी लाचारी वा सरय अंब्यभिचार देखना इतना सब भी भाजाएगर इतना सब भी भाजाएगर तो लौट नहीं फिर आना तुम जहां सांतिपा जाओ बस उसी जगह बस ज करिए कि कहां गए वो लोग सदा उस समझे हमारे सेना के जवान उस कास्मीर की घाटी में अपने लोगों को बचाने में लगे हुए थे तब कहां गए ये लोग सदा जो गीत पाक के गाते थे अब जल जैसे जलादों को देश्वक्त बतलाते थे आतंकी की फांसी पर घर-घर से दंसा करते बस पाक परस्ती की ही बाते स्वर कोई न दूजा आता था महमान बना कर आतंकी को जलाद जलाद दामान बना कर आतंकी को जलाद दामान सब पूजा जाता था घर में पनाह देकर आतंकी घर में पनाह देकर आतंकी कैसे वहां बचाए जाते थे इन मात भूम के कब तक अपने आचल में अब और सपोले पाले वो जहर बुझे इंतीरों को कब तक ना फेक निकाले वो चुपरही सरकार सदाही न कभी भी इनको दन दिया तब जाकर भारत माता ने अपना तेज प्रचंड किया उसको केसर की घाटी को फिर से पवित्र बनाना था निश्कासित कस्मीर प्रणितों को फिर से वहीं बुलाना था तब ही तो मेगों ने जी भर के जल बरसाया था तब ही जहलम चिनाफची नदियों ने रोद रूप दिखलाया था आज वही फोजी जन उनके इस्वर का उतार बने आगे बढ़ उनको बचा रही थी जो घाटी यहां भुल गए अफ़गान बर सिय मान घुट अब तक जो कुश बीच गया अब लेंगे यहां है तब हम आपको दिखाते हैं इसके आगे का वीडियो वैसे तो ये वीडियो चल चुके है लेकिन में बार-बार हिंदुस्तान के सामने इसलिए दिखा रहा हूं क्योंकि इसकी गंभिरता उनको समझ में आए इसके इराद ये समझ में आए और आप इसको तब तक ना भूले जब तक सरकार इस पे कारवाइदा करें आए ये अगला वीडियो जिसमें ये कहता है कि मेरे सामने अगर माइक न तो हिंदुस्तान की हजार वरस की तारीख में दुनिया ने उतना खून खराबा ना देखा होगा जो खून खराबा इस मुलक में हो जाएगा देखिए क्या मस्ति है इस मस्ति को उतारना जरूरी है क्योंकि यह मस्ति अगर नहीं उतरेगी तो यह हिंदुस्तान को एड्स की तरह ऐसी बिमारी लगाएगी कि पूरा देश खोकला हो जाएगा अगर ऐसी मस्ति को उतारने के हम इतिहास में उधारन देखेंगे तो चतरपती, शिवा जी, संभा जी, महराज, महराना प्रताप्ट से लेकर अंगरेजों की भी मस्ति उतारने के लिए नेताजी, सुबाच, चंदरभोस और भगत सिंगी इस देश में हुए है उन सब लोगों के हम वह उशज है लेकिन न जाने क्यों हम शांती पाठ के प्राथना में इतने लीन है कि इसकी गाली भी हमारे कान तक क्यों ने आती या आने के बाद हमारे दिल तक क्यों ने उतरती और अगर उतरती है तो किसी प्रतिक्रिया में वो क्यों नहीं दिखते यह प्रतिक्रा दिखाएंगे आमीत शर्मा कि मैं जैसे सच्चे लोगों को ना इधर के लोग कुछ होते ना अधर के लोग कुछ होते अभी आपने हमारी सभता की बात की हमारी संस्कृति की बात की हमारी विचारधारा की बात की वास्तिक बात यह है कि हमारी विचारधारा रहे हर व्यक्ति देश में सांती फैले लें हमारे संसकार किस तरह के हैं कहीं दादा मासूम गाजेबादे लिखते हैं कि किस तरह की बात करते हैं किस तरह के संसकारों की बात करते हैं कि नमाजी तो नहीं है हम नमाजी तो नहीं है है हम तो हम तो हम तो पत्तरों पर भी श्रद्दा रखते हैं इनसान तो वह दूर की चीज अगर हमारे हां मसोबा बिठोबा बिरोबा ऐसे ऐसे कई-कई भगवान है जो पत्तरों से भी बने जाते हैं कई-के तो चेहरे भी नहीं होते हैं और उसके आगे जाके मन के द्वारा मिलने वाले उस भाव को भी जहां माना जाता है वहाँ पर किसी भी धर्म के भगवान के बारे में कोई अस्प्रुश्चता नहीं रखी जाती लेकिन ये हिंदुस्तान के भगवानों के बारे में क्या क्या कहता है ये दिखाएंगे लेकिन पहले आपको सुनते हैं हाँ तो यह कहने की बात भाई साब यह है कि कुछ हमारी भी कमी रही है क्योंकि अगर प्यार हो या युद्ध हो भरपूर होना चाहिए प्यार में और युद्ध में कोई भी समझोता नहीं होना चाहिए कोई भी कॉम्प्रमाइज नहीं होना चाहिए हमारी हमेशा से यही उसके एक महिने बाद नरेंदर मोदी हैदराबाद गए लाखों की भीडू ने सुनने आई और अकबर दिर ओएसी जैसे विधायक उस दिन बिलो तक भार नहीं आ पाए यह सिर्फ बोन ना जानते करना कुछ नहीं जानते और एक बाद इन्हों ने उस समय पे इसने कुरान की कसम खाए थी कि मैं कुरान की कसम खाकर कहता हूं मैं अपनी बात पर बिल्कुल अडिग हूँ मुझे कोई नहीं डिगा सकता लेकिन जब सुदलसंद चैनलन ने इसके खिलाफ मुहीम चलाई और इसकी ग्रफतारी हुई ग्रफतारी होने के बाद अकबर दिन ओएसी को चार दिन में जिल में पसिना आजाता है और चार दिन के बाद ये अपने वकील से कहता है कि मैं कुरान की कसम खा के कहता हूं वो वक्त वे मैं नहीं दिया वो किसी ने मेरी आवाज डबिंग करके वक्त वे बनाया हूं भाइसाब आज मैं कवीतनी सुनाना चाहता, इसके जितने भी कुतर के उनका जबाब देना आया हूँ, इस व्यक्ति ने कहा तो मैं कुरानी किसम खाता हूँ, लेकिन उसके बाद भी, मैं हिंदूस्तान की मुसलमान भायों को बता देना चाहता हूँ, कि जिस देश का वो व्यक्ति तुमारा पैरियार कैसे हो सकता है वो व्यक्ति तुमारा हितेसी कैसे हो सकता है जो व्यक्ति कुरान की बात पर विश्वास नहीं करता वो व्यक्ति तुमारा साथ कैसे दे सकता है जो इस देश को तोड़ने का काम करता है लेकिन इस देश में सबसे ज़्यादा दुखु समय पर होता है जब OEC जैसे गड़ारों के follower इस हिंदुस्तान में बढ़ते जाते हैं इस देश में दुख तब होता है जब OEC जैसे गड़ार खुले आम बोलते हैं और हमारे धर्मगुरू हमारे मौलाना एक छोटा सा फत्वा तब उनके खिलाफ जारी नहीं करते अगर हम हिंदुतु की बात करता हूं मैं मंचो के माध्यम से हिंदुतु की बात करता हूं तो लोग मुझे एक मिनिट में सामपरदाइक कह देते हैं मित्रों मैं सामपरदाइक नहीं हूं मैं सम्विधान के अकॉर्डिंग चलता हूं मैं सम्विधान के नुसार चलता हूं देश की संसत के अनुसार चलता हूँ, मैं उस्तम न्यायाले के अनुसार चलता हूँ और उस्तम न्यायाले ने जो बात कही है, वो संविधान में लिखित है कि हिंदुस्तान में कोई भी व्यक्ति अगर रहता है, तो वो हिंदु है चाहे वो किसी भी जाती किसी भी मजभ किसी संपर्दाय का क्यों नहीं हो अगर कोई भी व्यक्ति हिंदुस्तान में रहता है वो हिंदु है और उसे हिंदुस्तान की बात करनी चाहिए एकता की बात करनी चाहिए देश को जोडने की बात करनी चाहिए मैं बहुत सारी संस्था उसे जुड़ने के बाद भी मैंने आस तक किसी के मन में भेद नहीं किया लेकिन अगर ओवएसी जैसे गदार ओवेसी जैसे दो कोडी के विधायक हिंदुस्तान में जहर गोनने का काम करेंगे तो हम इस सर्मा बोलेगा, हर मंच से बोलेगा, बेबाक बोलेगा, बिंदास बोलेगा चाहे कुछ भी बात हो, क्योंकि हमने कहा है कि जो दिल में तेरे मैल भरा जो दिल में तेरे मैल भरा, उसे हम ही साफ कर सकते हैं सत्रा बार मुहम्मद गौरी हम ही माफ कर सकते हैं कुछ दिन जी ले ओवेसी गर तुझे प्रेम से जीना है, दिल्ली वाली गद्धी पर अब चपन इंची सीना है चपन इंची सीना है और सबसे बड़ी बात है हमने जो अनुसरन किया है वो अपनी देवी देवता हुआ काया है जो सत्तर बार माफी दी थी इसको तो सो से जादा बार माफी दी चाचुकी है अब इसलिए वो सत्तर का सत्रा का तो फर्मॉला गया अब स्री कृष्णा का सो का फर्मॉला भी गया है अब सो का घड़ा भर चुका है अब माफी नहीं है अब सजा है अब इसे माफी देने के ये लाइक भी नहीं है क्योंकि माफी उस व्यक्ति को दी जाती है जो व्यक्ति गलती करता है लेकिन भाई साब इसने इतना घिनोना करत किया है वो माफी के लाइक नहीं है ये देश द्रोय की सीधी सीधी परिभाशा घड़ी है लेकिन इस देश का द लोगों में जहर गोनने का काम कर रहा है, हिंदुस्तान पर अपना सामराज इस्थापित करने की बात कर रहा है, ये अकवरुद्दिन ओवेसी हिंदुस्तान पर क्या सामराज इस्थापित कर पाएगा, इसके पूरवज 840 हिंदुस्तान में रहे गई, क्योंकि ये जमीन रि एक छोटे से ब्रेक के लिए ब्रेक के बाद दुबार आएंगे बिंदास बोल चारें कि ब्रेक के बाद आपका एक बार फिर से स्वागतिया आप देख रहे हैं वेसी के नंगा नाच का 28 माद दिन और हम विविन को आपके सामने लेकर आए हैं और दिखाते हैं कि क्या कहना है इनका और क्या तकूटर को के तर्क है सारे लोगों के पास हमने वकील लाए पत्रकार लाए, कवी लाए, महिला लाए, युवा लाए, तमाम लोगों को आपके सामने लेकर आए, हिंदुस्तान का कोई क्षेत्र नहीं बचना चाहिए, जिसके मन में इसके प्रति जवाब देने के ललक ना हो, या इसके जवाब नहीं दिये, ऐसा ना हो, इसलिए और भी जब तक इस पर कारवाई नहीं होती हम इस कारिकम को जारी रखेंगे और आज हम आपके सामने लेकर आए युवा कवियों को इनके दुबारा जवाब दिया जा रहा है मेरे साथ अमिद शर्मा भी आपको सुना रहे थे मैं उनको किसी कविता के लिए कहूंगा उसके बाद दुबारा सारे कवियों के पाथ जाएंगे और अपने बात कहने का उनको मौका देंगे अमीद आपको बहुत धन्यवाद भाई साब इस देश के युवा सकती से आवहन करते हुए कुछ पंक्तिया रखता हूं कि अपने दिल पर मतले ना बातों को कितने भी लियाम लगे युवा पी सकती जिस देश ने पूरे विशु को पूरे विशु का मार दर्शन किया है वो देश गलत नहीं हो सकता मैं आपका आवहन करते हुए कहता हूं कि दिल पर मतले ना बातों को कितने भी इल्जाम लगे और प्रिसंचिन चाहे लगे या फिर पून विराम लगे और चाहे खू पूटा लोग की लंबी लिस्टे ये भी हम ही करते हैं सबसे ज्यादा दुनिया में भारत में युवा चेहरे हैं इल्जाम हमेशा लगा हमी पर दाग बड़े ही गहरे हैं देश प्रेम की भावना आज हर युवा के अंदर है भारत की मिट्टी पावन हैं जोकते यहां सिक मंडी तो बदनाम नहीं होती लेकिन अगर सड़े फलों के आसपास बाकी फल रहते तो भी सब्सक्राइब उनको दूर करना होगा इसको दूर करना होगा कुछ और भी सड़ चुके हैं ऐसा नहीं कि इस और उनको भी दूर करना हो चले आमीद कुछ और आगे कहेंगे निक चले हम आभी आंकीद हो जाके पात चलते आंकीद आपकी दुबारा बारी है बोलिया जी मैं यह कहना चाहता हूं कि यह जो वैसी जैसे लोग है यह जब बोलते हैं तो हमें उतनी परिशानी नहीं होती है क्योंकि इंसान एक है एक इंसान पागल हो सकता है उसमें कोई गुंजाइश नहीं वह पागल हो सकता है लेकिन अगर है यह पागल का certificate लेने से जेल जाना बच्टा है जी फिलकुर लेकिन इतने कुछ दिनों बाद कहेगा मैं पागल हूँ बाल भी खीज लेगा कपड़़ फाड़ है भाई भी बोलेगा इसके गरवाले बौलेंगे माप कर दो यह पागल है हम माप नहीं करेंगे क्यूंकर यह पागल नहीं है यह पूरे ये कैसे कहता है मुसल्मानों का घुस्सा मेरे कारण रुका हुआ है देखे आपके सामने इसके एक खुतर को की ये बाइट आए हिंदुस्तान तो याद रख ले इन मुसल्मानों के घुस्से को थमाने वाले का नाम अकबर अदिरो ऐसी है और इनका घुस्सा मेरी जबान मेरे खिताब के जरीए तुछ तक पहुशता है अगर मरे ही रहूँगा तो तुछ इस घुस्से के साम में ताब नहीं ला सकेगा और तबाही और बर्बादी तेरा मुस्तग्बिल बन जाएंगे और इसके हिंदुस्तान का मतलब है सो करोड़ इसमें पच्चिस करोड़ नहीं यह इसका कहना है हम नहीं कहते हम तो कहते हैं कि सवासो करोड़ का हिंदुस्तान है बलकि इसमें रोज हर मिनिट हर सेकंड बढ़ने वाली जो भी आबादी है वह भी किसी भी धर्म की क्यों नहीं हम कहते हैं लेकिन जो आपने आपको इससे दूर करता है उसके लिए खुद जिम्मेबार है यह विधान में रखना चाहिए आपको अंकीत को अंकीत ओजा को बोली आंकीत जी मतलब इससे देश निकाला देने की कोई जरूवत नहीं यह पहले ही मान चुका है कि हम देश से बाहर है और सब कुछ लेके जाएंगे बोले हैं को जाने की बात कहने वालो खुदाना खासता हदार मरतबा खुदाना खासता पहले तो नहीं जाने वाले हम गए तो खालियात नहीं जाएंगे ताच को भी ले जाएंगे लालसले को भी ले जाएंगे खुद मेनार को भी ले जाएंगे बचेगा क्या अयोदिया की वो टुटी-फुटी राम की मंदिर बचेगी वो एजनता है लोरा की नंगी-नंगी मूर्तियां बचेगी और क्या रहेगा आरे हम मरते भी हैं तो इस जमीन में क्योंकि हम को इस मिठी से मावबत है तुम मरते हो तो जलकर फिजाओं में आवारा की तरह चले जाते हैं अब भुलियां कि आप शायद आपको बोलने के लिए पूरा क्योंकि ऐसा कोई विशे नहीं जिस पर इसने मूह नहीं खोला है या मूह से गंदगी नहीं डाली है आप जो बोलना चाहेंगे मेरे पास बाइट हैं जी बिलकुल मैं रावन बंचे जाते हो अच्छी तरह से पता होगा रावन का क्या हश्र हुआ था तुमको यह भी पता नहीं कि पहले बैदनाथ या डाबर आया फिर क्या तुम जानोगे कि पहले राम हुए या बाबर आया अरे चिलाने से नहीं हो जाता है पचास जार लोगों को जूठी देश तूटने वाला नहीं है उसके असलियत में जाओ तुम्हें क्या पता है हमारी संस्कृती क्या है हमारा सनातन धर्म क्या है उसको तुमनी जान सकते हो तुलसी ने बतलाया है कि हरी अनंत हरी कथा अनंता तुम दो चार कहानी पढ़के तू दो चार कहानी पढ़के खुद मी अपना ग्यानी बनता एक व्यक्ति पागल हो जाए यह बात समझ में आती है लेकिन समझ नहीं आता यह भीर तालियां क्यों बजाती है भारत मा की अखंडता को जो नुकसान ठहराएगा हर एक हिंदुस्तानी उसको पागल ही ठहराएगा सुधर जाओ सुधर जाओ अब यदि तुमको अपनी पहचान बता बचानी है हिंदुस्तान उसी का है जो सच्चा हिंदुस्तानी है हिंदुस्तान उसी का है जो सच्चा हिंदुस्तानी है मुझे चार लाइन सुनिए कि जिन्हें जाना है विद्याले वो मदिराले को जाते हैं जिन्हें गाना है जनगर्मन बेहुदे गीत गाते हैं बिछा सकते नहीं जो प्रेम की है एक भी चादर वही बारूद मंदिर और मस्जिद में बिछाते हैं वही बारूद इनका कोई सहारा नहीं है यह मंदिर में भी बारूद बिछा सकते हैं मस्जिद में भी बारूद सकते हैं इनका केवल एक उद्देश है देश को तोड़ देना लेकिन हम कभी हैं हम बहुत सम्वेदंशील होते हैं जहां शंगार देखते हैं लेकिन अंगार लिखने की नौबत आती है तो हम उससे पीछे नहीं हटते आचल मिला मुझे तो मा का प्यार बन गया जब प्रेम से मिला कोई शंगार बन गया तूने जो नफरतों की आग दिल में लगाई तूने जो नफरतों की आग दिल में लगाई था बर्फ का टुकडा मैं भी अंगार बन गया तो आप बिल्कुल समझ लीजिए वैसी कि अगर आप ऐसे आग लगाते रहेंगे तो हमें वो दिन देर नहीं है जब पूरा देश एक अंगार बनके उठेगा और ऐसी आग लगाएगा कि तुम जैसे दो चार जो घास फूस के टुकड़े हैं ना वो जड़के जलके कहां चले जाएंगे उसकी राह कभी पता नहीं चलेगा चले बहुत अच्छे अंकीत बड़ा अच्छा अंकीत आपने किया है देखते क्या इंकीत होता है चेतन जी के बात चलते हैं चेतन और सरनेम खड़े है ख्रिक बंड़कोल मैं कलंकार होने के नाते चारउठी पंगतियां सब्सक्राय करते हैं चब जब अहत होती सधू घबराया करते है तब राष् जागरन धर्म हमारा और अधिक बढ़ जाता है तब कलमकर एकर रह दिखाया करते हैं और देख में को यूवा-पिढी को नवांकरों को समोधित करते हुए मैं कहता हूँ कि तुम करते रहो आज की यूआ पीडी कहा जा रही है और कहा जाना चाहिए था तुम करते रहो कंगन चूड़ी प्यार की बातें सनम की बाहों में बाहें डाल कर इजहार की बातें मैं कैसे रोक लूँ खुद को इस लुटते वतन को देखकर मेरे सीने में हिंदुस्ता करूँ अंगार की बातें और सुर्ख साड़ी गुलाबी होट या बिंदिया चमकती हो हो पायल की रुण्यों या चूडियां खनकती हो भरमरबन लिख नहीं सकता कभी मैं पुस्प की खुस्बू जब ये देश लुटता हो भारतमा बिलगती हो जब ये ओईसी जिवसे गदार देश द्रोही इस द संकृति को हमारी सब्धता को बद्दाम करने में लागी हो तब मुझे नौजवानों को समधित करती हुए कहता हूँ कि वतन के काम ना आए तो जवानी फिजूल है प्यासे को गरना दे सको तो पानी फिजूल है मिला है जीवन अगर तो राष्ट सेवा में जियो बिन से दोस्तों रवानी फिजूल है और अपने जवानों के लिए देश भक्तों के लिए वीर शाथियों के लिए कुछ पंक्तियां कि शिथिल रख्त शिराओं में युवाओं को सम्मधित करते हुए देश के आंतरेक और वाह सैनिकों को स्रफ्चावलों को सम्मुधित करते हुए कि शिप्तेल रख्त शिराओं में नवशोनित की धार भरो है भारत के वीर जवानों फिर से भीचन हुंकार भरो अधरों पर जएहन के नारे अधरो पर जैहन के नारे हो वंदे मातरम सासों में गगंत रंगा लहराई सदा जो केसरिया रंग पलासों में जै भारत जै भरत भूमिका स्वर अपजे अहसासों में जै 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 अखंड भारत ये गुणे कलस को हासों में जै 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 अखंड भारत ये गुणे कलस को हासों मे अरिदल मर्दन करना है अब गरजन बारंबार करो शिथल रक्त शिराओं में नव शोनत की धार भरो हे भारत के वीर जवानों फिर से भी सन हंकार भरो तुम नगपत के किपा पातर हो सेशावतार तुम्ही काल रूप हो दुस्मन के रणचंडीय ऐउतार दू मेरा तफरक शोनत से फिर भारत आ का स्रंगार करो एक पराक्रम की चार पंतियां परक्रम के लिए लिए butterfly समर जीत से ना नी हो तुम सागर परमीर पमत्त कि भाल राला की अमिट्र कहानी हो फासी के फंदों को चूम गई वो वीरों की अमर जवानी हो तुम लाल बाल पाल के वंसज तुम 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 लाल बाल पाल के वंसज पुनाह वही ललकार भरो शित्र रक्ट सिराउं में नव-शोनित की धार भरो और इसकता की अंतिम चार पंक्तियां देश्वासियों कि सदा तुम्हारी ताकत ने सदा तुम्हारी ताकत ने रुख तुफानों का मोला है शक्ति शोरिवास चाहस ने रिपु एहम हमेशा तोला है अपनी भोजाओं का प्रताप भूशैल गगन में छोला है लहू की अपनी धारबहा के म का आचल जोड़ा है शूर वीर है सक्तिवीर है शुर्वीर है सक्तिवीर उट दुश्मन का संगार करो शिद्यलरक्त शिराओ में नव सोनित की धार भरो भारत के वीर जवानों फिर से भी सनहुंकार भरो जैहिंद बहुत अच्चा युवाक यह ने जवाब दिया है वह इसी को हिंदुस्तान का जो भी व्यक्ति अपनी प्रतिभा का प्रदर्शन्द इसके कुतरकों के खिलाफ करना चाहता है हिंदुस्तान के मैं तमाम प्रतिभा शाली लोगों को आवान करता हूं अगर आप कार्टूनिस्ट है तो इसके खिलाफ कार्टून बनाए कि आप computer on animation Banner सकते हैं तो ऐसे देष द्रोई के खिलाप animation बनाईए अगर आप गीत लिख सकते तो गीत लिखेंगे अगर मुजिक दे सकते या अगर आप शेरोशायर कर सकते तो णरी एगार सकते हो इसलिए करिये इस देश में नायक तो मिला है। लेकिन खुलनायक सामने नहीं था, यह खुलनायक का एक प्रतीक है, जिसको इस प्रतीक को ही नहीं, इसके पूरे वहएँशावली को हमको खटम करना है इसे प्रतीकों को एक व्यक्ति नहीं बलके प्रवरुत्ती के तोर पर हम इसको लेकर आये हैं और इसलिए समस्त हिंदुस्तान को जागने का और अपना कांट्रिबुशन देने का मुका है मुझे कई लोग फोन करते हैं फेस्बुक पर भी लिखते हमें किसी और प्रकार की आपकी मदद नहीं चाहिए अगर मदद चाहिए तो केवल आपके सहबाग की चाहिए आपकी सहबाग की मदद के साथ इस विशे को हम आगे लेकर तब तक चलेंगे जब तक ऐसी प्रोरुत्ती खतम नहीं हो दी मैं सारे दर्शकों का रमी जी का साथ में मेरे साथ जुड़े चारो कवियों का आभारी हूं करकम को छोड़ चलते उसी गीत के साथ जो गीत रमी जी ने विशेश बना कर आज हमको भेजा है हिंदुस्तान को दिया है ऐसे प्रतिकों को प्रतिकों के खिलाप लड़ने के ल तिर सिखला दो इस ओवे सी अभिमानी को इक किन्नर में ललकारा है हर इत हिंदोस्तानी को जूट समझ पैठा है ये तो रामकृष्ण कीवानी को सामायन गीता पढ़वाओ विद्धो ही अज्यानी को हिंद किशक्ति सिखला दो इस ओवे सी अभिमानी को एक किनर में ललका रहा है हर एक हिंदोस्तानी को सरे आम भे शर्मी का ये नंगा नाच दिखाता है जातपात के नाम पे भोले लोगों को फड़काता है दीन धरम में जहर घोल कर ये मौमिन कहलाता है ये दुश्मन है भारत मां का सची बात यही है जूट कपट छलमकारी इसकी यौकात यही है ये औरलाद है आई एस आई की इसकी जात यही है हिंदोस्तान की धर्ती से कुछ भी ले जाना पाएगा सच का चेहरा पहुत जल्द ही तेरे सामने आएगा ताज महल ले जाने वाले खुद का धोपे जाएगा पाद मरन के क्या होता है आज तुझे पतलाएंगे हम पवित्र अगनी में जल कर राम किसम कर जाएंगे और वमेसी तुझे गप्रने कीट मगवडे खाएंगे आ तुझे को ये समझा दूं के होती है नारी कैसी नूर शबाना मीरा राधा रव्या और गीता जैसी तेरी मोकी जात भी है कोशल्या और सीता जैसी बड़े जानवर खाकर आखिर क्या लज़त तुखाएगा असल स्वाद से ओवे सी तु भंचित ही रह जाएगा तु अर्खा कर एक कभी तु बड़ा मजा आएगा नापा कीगा अपने सर पे तुने कफन रखेटा है नफरत जलन धिना के उस्ते शोडों पे तु लेटा है तु इनसान कहा है मूरत तु शैटान का बेटा है तेरी जूठी आन का सूरत किसी शाम ठलने को है तेरा फल दो फल का जीवन मिट्टी में मिलने को है ये तेरी नापा का रूप अब तो बखने करने को है तेरी आन का रूप आप तु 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 आप झाँघ को पे अचला को नहीं करें сожалению, तुमजिए में और करें